नमस्कार, देख रहे हैं Jhakas Bharat और मेरा नाम हुआ रविकांत। अभी हूं BJP Office में, बिहार BJP Office में, और अभी हमारे साथ हैं किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष, बिहार भाजपा के किसान मोर्चा जो है Saroj Ranjan Patel जी। सरोज जी से अभी हम जानेंगे कि इन अभी किसान मोर्चा क्या कुछ कर रही है बिहार में और जरा केंद्र का बजट क्या कुछ कृषि को लेकर नियमित बिहार या देश में लाभदायक होने वाला है। पहले तो मैं सरोज जी आपसे सवाल ले लूँगा बजट को लेकर जो बातें चल रही है कि क्या-क्या उसमें किसानों को ज़्यादा लाभ हो सकता है।
देखिए, केंद्र सरकार आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में उनका सरकार की प्राथमिकता किसानी है और खेती है। और आपने देखा होगा कि 2014 के पहले इस देश के अंदर कृषि बजट मात्र तेईस चौबीस हज़ार रुपया करोड़ रुपया हुआ करता था। उसको आज 2022-23 में लगभग एक लाख तैंतीस हज़ार करोड़ रुपया का बजट प्रधानमंत्री जी ने किया है। और आपने देखा होगा कि किस तरह से कृषि के विकास पर उन्होंने जोर दिया, न केवल बजट बढ़ाने का काम किया बल्कि किसानों के जो देश में हमारे लगभग छियासी परसेंट किसान जो हैं गरीब किसान हैं, छोटे जोत के किसान हैं, उनको बुआई के समय, सिंचाई के समय काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता था। वो सेठ साहूकार महाजन के चक्कर में रहते थे। उनको राहत देने के लिए दुनिया का सबसे बड़ी योजना किसान सम्मान निधि के माध्यम से बिना कट कमीशन के डायरेक्ट उनके खाते में डालने का काम अगर कोई किया है तो केंद्र की सरकार प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी द्वारा करे किया गया है। उसी तरह अनेक योजनाएं किसानों के हित में एक से एक बढ़कर उनकी आमदनी कैसे दुगनी हो, उनके चेहरे पर भी कैसे खुशहाली आए, इस निमित्त तमाम तरह के बजट में प्रावधान करने का काम किया है। वित्तीय पिछले बजट में भी गत दिनों में बजट जो संसद में पेश हुआ उसमें भी अनेक प्रकार के किसानों को आधुनिकीकरण करने की दिशा में अभी कृषि अनुसंधान से लेकर के आधुनिक कृषि में जो कैसे बढ़ावा मिले उसके तहत उन्होंने एक लाख पच्चीस हज़ार करोड़ रुपया का बजट का प्रावधान किया है। साढ़े छः हज़ार करोड़ रुपया मत्स्य संपदा योजना में देने का काम किया है।
पर विपक्ष कह रही है कि ये केवल कागजों में दिखता है, कागजों के शेर है ये सरकार, अब पूरा बोली बात उत इधर उधर करके मतलब कि धरातल पे नहीं काम हो रहा है।
नहीं, धरातल पर काम आपने देखा होगा कि बहुत प्रधानमंत्री जी के नीतियों के कारण ही आज खेती एक तरह से पहले 2014 के पहले लोग किसान आत्महत्या कर रहे थे, किसानों में निराशा छाई हुई, खेती घाटे का सौदा था, लेकिन परिस्थितियां 2014 के बाद बदली है। आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट से पढ़कर जो जो हायर एजुकेशन प्राप्त जो लड़के हैं वो आकर कृषि स्टार्टअप कर रहे हैं। आप मधेपुरा में जाकर देखिए, जो मक्के के खे से स्टार्टअप करके लड़का जो जेएनयू का लड़का आकर के खेती कर रहा है। आप बेगूसराय के अंदर चलिए, मोती का खेती कर रहा है। ये सारे जो लोग हैं जो कार्यक्रम कर रहे हैं वो प्रधानमंत्री जी की नीतियों, उनके बजट प्रावधान से प्रभावित होकर कर रहे हैं।
पर ये सब इक्का दुक्का जैसे दो चार को बहुत अच्छा कर लिया तो उसको नाम तो नहीं ना भंजाया जा सकता।
नहीं, जो जैसे शुरुआत हो रही है, प्रधानमंत्री जी की नीतियां प्रभावित हो रही है, किसानों को प्रभाव में ला रही है, उनको उनसे प्रभावित हो रहे हैं लोग, और इसलिए खेती में आज हर तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर, एक लाख करोड़ का एग्रो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रधानमंत्री जी ने देने का काम किया। तो किसानों को हर तरह से सहायता केंद्र सरकार पहुंचाने का काम कर रही है। राज्य सरकार तो अनर्गल प्रलाप कर रही है। आप 2005 के पहले के जो स्थितियां देखिए, इस राज्य में जिनकी सरकार थी उनको खेती और किसानी से क्या मतलब था? कोई मतलब नहीं था। खेती तो चौपट थी, यहाँ व्यवसाय चौपट थे, राज्य अंधकार में था, वही लोग अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं। 2005 के बाद हमारी जब सरकार आई तो बीजेपी के ही दबाव में कृषि रोड मैप बनने का काम हुआ, कृषि कैबिनेट गठन करने का काम हुआ, और उसके माध्यम से एग्रीकल्चर को बढ़ावा कैसे मिले, ये हमारी कोलिशन गवर्नमेंट के माध्यम से हुआ है।
अच्छा, ये बिहार भाजपा के किसान या देश की किसान मोर्चा जो है, तो बिहार भाजपा के किसान मोर्चा अभी क्या कुछ कर रही है बिहार में, ये मुख्य कुछ बातें बताइए।
देखिए, हम लगातार किसानों के आवाज़ उठाते रहे हैं। पिछले दिनों भी हमने धरना के माध्यम से, प्रदर्शन के माध्यम से पूरे बिहार के अंदर जो धान में खरीदारी में जो माननीय मुख्यमंत्री जी और विभाग का जो अनियमितता था, उसके खिलाफ हमने उनके किसान मोर्चा पूरे बिहार में धरना प्रदर्शन के माध्यम से आवाज़ उठाने का काम किया।
हाँ, खाद खाद की कालाबाजारी और भी कई चीज़ों पर तो किसान एकदम प्रताड़ित है। किसान लाइन में लग रहा है तो भी नहीं मिल रहा है, पर्याप्त चीज़ें नहीं है।
यूरिया चाहे जो भी खाद हो, केंद्र सरकार मांग के अनुरूप यहाँ देने का काम कर रहे हैं। राज्य सरकार के आवंटन प्रक्रिया में गलत है और उसके कारण किसानों के बीच खाद नहीं पहुंच रहा है सही ढंग से। और तो और आपको बता दें कि बड़े जो स्टॉकिस्ट हैं बिहार के अंदर और वर्तमान सरकार के उनके पदाधिकारी, उनके नेता के मिली भगत से यूरिया के और अन्य उर्वरकों की किल्लत हुई है। न तो हमारी सरकार जब हम थे, हमारे अमरिंदर बाबू थे जब कृषि मंत्री, तो किसानों के हित में फैसला लेते हुए प्रिंट दर पर दो सौ छियासठ रुपये प्रति बैग यूरिया से एक पैसा भी अगर ज़्यादा लेता है कोई दुकानदार तो उसको सख्त दुकान निलंबित करने का काम किया, हमारी सरकार का पहल था। लेकिन इन्होंने बड़े व्यापारियों से मिलकर के इनकी सरकार के लोग, पदाधिकारी और उनके नेता कमीशन के चक्कर में कालाबाजारी करवा रहे काम कर रहे थे बिहार के अंदर।
आप लोग का जैसे विपक्ष हैं तो जैसे कई किसान मिले तो बोले कि भाजपा उतना बेहतर ढंग से आवाज़ नहीं उठा रही है या फिर सरकार के ऊपर कोई इतना भ्रष्टाचार के बीच कुछ कार्रवाई के लिए मांग नहीं कर।
नहीं, लगातार भारतीय जनता पार्टी हमारे माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी, हमारे वरिष्ठ नेता, नेता प्रतिपक्ष, चाहे विजय सिन्हा जी हों, चाहे सम्राट, आज ही अखबार में बयान आया हुआ है, लगातार हम लोग आवाज़ उठा रहे हैं। और हम लोग तो भारतीय जनता पार्टी जनता के मुद्दों को ही उठाने का काम करती है, चाहे किसान हो, नौजवान हो, खास करके किसान में लगातार हमारे यूरिया के जब किल्लत हुई बिहार के अंदर तो हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके माध्यम से सरकार को जगाने का प्रयास किया। किसान मोर्चा भी लगातार बिहार के अंदर बहुत से जिलों में हमने प्रदर्शन किया है, धरना देने का काम किया है। तो इस ऐसी बात नहीं है। पिछले दिनों हमने बजट में कौन-कौन से कार्यक्रम प्रधानमंत्री जी ने लागू किया, कितना बजट किया है, पूरे बिहार के हम पैंतालीसों जिला में बजट के ऊपर किसान चौपाल लगाकर किसानों के को बताने का, उनको जागरूक करने का काम किया। अभी किसान मोर्चा पूरे प्रदेश में प्रधानमंत्री जी का एक ड्रीम सपना है, जिस तरह से देश के अंदर विषाक्त माहौल होते जा रहा है वातावरण में।
अभी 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 एक योजना, ये सम्मान निधि योजना जो छः हज़ार रुपया मिलता है उसको कहा जा रहा था, राहुल गांधी तो बहत्तर हज़ार बोले थे, इस पर जरा थोड़ा सा
नहीं नहीं, बहत्तर हजार कहाँ बोले थे, बहत्तर हजार रुपया उनके ज़माने में माफ़ हुआ था, उसकी चर्चा कर रहे होंगे, लेकिन हम लोग तो हजारों
नहीं, छः छः हज़ार से कहा जा रहा है कई किसान की भाई थोड़ा और मोदी जी।
नहीं नहीं, यहाँ राज्य सरकार दे ना, हमारी कर्नाटक में हमारी सरकार है, छः हजार रुपया मोदी जी दे रहे हैं तो चार हजार रुपया राज्य सरकार कर्नाटक की सरकार दे रही है। हम तो मांग करेंगे कि चार हजार रुपया दे, कम से कम दस हजार किसानों को मिले। राज्य केंद्र सरकार छः हजार रुपया दे रही है तो यहाँ के किसान सरकार को, किसानों को चार हजार रुपया लगा करके दस हजार रुपया किसानों को देना चाहिए ना। हमारी सरकार कर रही है कर्नाटक के अंदर, अभी हम गए थे वहाँ कर्नाटक के अंदर, वहाँ तो पता सरकार दे रही है दस हजार रुपया, चार हजार अपने तरफ से। तो हम सरकार आपके माध्यम से हम सरकार से मांग कर रहे हैं, अगर किसानों के
छः छः महीना पहले आप लोग थे सरोज जी, तो आप लोग काहे नहीं कर दे? छः महीना पहले, मात्र छः महीना पहले कर देते चार हज़ार, आप मंत्री भी आप ही लोग के साथ,
नहीं, देखिए सरकार सरकार की जटिलताएं होती है। देखिए, जरूर हम कोलिशन में थे, लेकिन मुख्यमंत्री के शासन प्रशासन होता है, बिल्कुल दबाव में नहीं कह सकते हैं, लेकिन शासन प्रशासन के अंदर मुख्यमंत्री का एक, एक तरह से एक अधिकार टाइप का होता है, उसमें मुख्यमंत्री जो रहते हैं उन्हीं के अंदर जो सरकार चलता है।
मतलब भाजपा दबाव में काम करती थी।
हम लोग केवल बिहार को बचाने के लिए, बिहार में पुनः जंगल राज नहीं आ जाए।
अभी अभी कृषि मंत्री बड़ी वायरल हुए थे सुधाकर सिंह जी, वो तो साफे पोले खोल दिए, आप लोग को तो हिम्मत नहीं हुआ नैतिक कि भाई भ्रष्टाचार के ऊपर बोल सके। सुधाकर सिंह को कैसे देखते हैं कृषि मंत्री ने?
नहीं नहीं नहीं, सुधाकर सिंह पर हम कोई टिप्पणी नहीं करना चाहेंगे, तो लेकिन नहीं आएंगे तो वो शीर्ष नेतृत्व जाने, और हमारा प्रदेश नेतृत्व जाने।
भाजपा में आप आने का चांस है, आएगा तो आप लोग खुश होइएगा ना, बुलाइएगा कि नहीं?
नहीं, हमारा व्यक्तिगत कोई विषय नहीं है, पार्टी का निर्णय है। हम उतने बड़े नेता नहीं है।
आपके मोर्चा मतलब किसान मोर्चा इसलिए आप नहीं है।
हाँ हाँ इस हमारा विषय नहीं है, ये विषय हमारे शीर्ष नेतृत्व का है, प्रदेश नेतृत्व का है। वो नहीं, व्यक्तिगत में तो हम लोग, हम तो चाहते हैं कि हमारा दल बढ़े और मजबूत हो, इसमें कोई दो मत नहीं।
फिर भी व्यक्तिगत रूप से अगर आएंगे तो स्वागत।
हम हम तो सबको गले लगाने के लिए।
सुधाकर सिंह जो बातें बोले वो सही है।
नहीं, बहुत सा बात बोले वो सही भी है, कुछ गलत भी है, लेकिन हम उनके पर टीका टिप्पणी नहीं करना चाहते। लेकिन भारतीय जनता पार्टी एकमात्र पार्टी है जो लगातार भ्रष्टाचार पर हमला करती है। भ्रष्टाचारियों का कोई यहाँ गुंजाइश नहीं है। भारतीय जनता पार्टी चाल चरित्र और चेहरा वाली पार्टी है। उसी के दम पर आज देश की जनता ने 140 करोड़ जनता प्रधानमंत्री या भारतीय जनता पार्टी को अपार बहुमत देकर के अगर इस तरह के नहीं रहता तो इतना अपार बहुमत हम लोग को नहीं मिलता।
तो भ्रष्टाचारी कौन है, नीतीश जी हैं कि और क्या है?
नहीं, भ्रष्टाचार तो पूरा प्रशासन में है। बिहार के अंदर भ्रष्टाचार, गुंडा राज, तमाम तरह के अपराध सब हावी है। सरकार तो केवल दीन, मुख्यमंत्री जी दिन काट रहे हैं एक तरह से, कैसे टेन्योर ज़्यादा से ज़्यादा लंबा हो इसके लिए वो काम कर रहे हैं। राज
आप लोग आप लोग मदद करते हैं ना उनको दिन काटने में, बीस में किए फिर करिएगा लगता है चौबीस चौबीस तक।
नहीं, देखिए, हम लोग मदद ये करते हैं, बिहार के जो राजनीतिक परिदृश्य है, जो स्थिति है, उसको समझना चाहिए। राज्य के अंदर जो जनादेश है उस पर अध्ययन कीजिएगा तो हमको तो कहीं ना कहीं या तो विपक्ष में रहना है या सरकार के, एक तरफ जंगल राज के और एक गुंडा राज वाले लोग हैं, एक तरफ है, तो हमको कहीं कभी कभी लगता है कि राज्य के अंदर जंगल राज नहीं आया, गुंडा राज नहीं आया, अराजक स्थिति नहीं है, इसके चलते हम लोग नीतीश जी को समर्थन देने का काम किया है और कोई ऐसा भी नहीं है। बा
तो फिर से फिर से ऐसा हो सकता है कुछ अंदर अंदर आप आप लोग तो जैसे अभी प्रदेश अध्यक्ष के विषय का बात है, उनका निर्णय उर्णय, मगर आप लोग जैसे एगो तो आप प्रदेश अध्यक्ष हैं किसान मोर्चा का एक विंग बड़ा सक्रिय कहा जाता है, युवा मोर्चा, किसान मोर्चा, अल्पसंख्यक, ये सब मोर्चा, सात आठ वो मोर्चा है।
नहीं, ये ये
तो आप लोग को जैसे कैसे नीतीश जी होता है कि भाई फिर से
नहीं, हम लोग इसमें कोई राय नहीं देंगे। हम इस सारा विषय जो राज नहीं ना, हम लोग न विरोध में है न पक्ष में है।
विरोध में रहेगा नीतीश जी के कि पक्ष में?
हमारा जो नेतृत्व निर्णय लेगा हम नेतृत्व के साथ हैं।
अरे भाई तो आप आप अध्यक्ष हैं तो कुछ तो बोल दीजिए, कोई विवाद नहीं होगा।
नहीं तो अध्यक्ष हैं तो हमारा नेतृत्व न, हम हम नहीं, हम लोग नेतृत्व करता निर्णय लेने वाले नहीं हैं। हमारा निर्णय लेने वाले
तो फिर निर्णय भाजपा कही जाती है लोकतांत्रिक निर्णय, फिर कठपुतली ना हो जाइएगा।
नहीं नहीं नहीं, कठपुतली कैसे, हमारा कोर टीम है, कमेटी है शीर्ष नेतृत्व का। हम लोग तो एक
तो आपकी आपकी दरभंगा में बैठक होलो तो कौची होले वहाँ, नीतीश जी को लेना है कि नहीं, आर पार वहाँ हो गया है कि नहीं, किसी भी हालत में नहीं लेना है।
नहीं, वहाँ तो रेजुले वहाँ तो रेजुलेशन पास हुआ कि हम नहीं लेना, उनके लिए दरवाज़ा बंद है। अब वो पार्टी जो हमारे शीर्ष नेतृत्व, हमारे प्रभारी थे, प्रदेश अध्यक्ष जी थे, तमाम हमारे शीर्ष नेतृत्व थे, उन्होंने निर्णय लिया, तो निर्णय के साथ हम लोग हैं। जो भी निर्णय लेंगे हम लोग उनके साथ हैं। हम लोग मोर्चा
फिर फिर कहीं मंत्री उंत्री बनाए नीतीश जी कहें आओ आओ मंत्री बनाते हैं तो फिर कहीं
नहीं नहीं, उस सबसे उस सबसे नहीं चलता।
अब नहीं पिघलिएगा।
हमारा नेतृत्व जो भी निर्णय लेगा, हम कार्यकर्ता हैं, एक साधारण किसान मोर्चा के अध्यक्ष के नाते हम कार्यकर्ता हैं, और हमारा नेतृत्व निर्णय लेगा उसमें हम लोग पूरी तरह से उनके साथ।
चलिए, ये बात कर रहे थे हम Saroj Ranjan Patel जी से। कई सवाल राजनीतिक भी थे, बाकी किसान मोर्चा से जुड़े हुए कई सवाल थे, हम वह कर रहे थे। बाकी आप बने रहिए Jhakas Bharat पर, हम तमाम लगातार खबरें लाते रहते हैं और सुनाते रहते हैं। और बाकी कैमरा के पीछे प्रिंस जी हैं, उनको धन्यवाद कहूँगा। मेरा नाम रविकांत हुआ, धन्यवाद।